नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं kajal narayan. बहुत स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम loktantra ka sach में। भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है। किसी भी लोकतंत्र में हुकूमत की बागडोर राजनीतिक दलों के हाथों में होती है। ऐसे में केवल राजनीतिक दलों के भीतर लोकतंत्र को मजबूत बनाने के लिए एक मजबूत राजनीतिक इच्छा शक्ति की जरूरत है। भारत देश के पास आज वो सब कुछ है जिससे देश की तमाम समस्याओं का समाधान हो सके, लेकिन किसी एक समस्या का भी निदान पूर्णता नहीं हो पाता। गरीबी, अशिक्षा, बढ़ती जनसंख्या, स्वास्थ्य समस्या, सांप्रदायिकता, जातिवाद, वर्गवाद, आतंकवाद, भ्रष्टाचार आदि, ये सब समस्याएं एक दूसरे के पूरक हैं। आज की राजनीति की बात की जाए तो आज सिर्फ सत्ता पक्ष और विपक्ष एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप ही नहीं करते, बल्कि एक दूसरे पर कीचड़ उछालने से भी बाज नहीं आते। आपको सोशल मीडिया पर ऐसे कई उदाहरण देखने को मिल जाएंगे। खैर, फिलहाल का हाल ये है कि दल बदल का कार्यक्रम चल रहा है। कहीं रूठों को मनाने की कोशिश हो रही है तो कहीं पार्टी से निष्कासन हो रहा है। लेकिन ये खेल आज का नहीं है, बहुत पुराना है। तो बस उसी नीति को आगे बढ़ाया जा रहा है। दरअसल अभी हाल ही में कांग्रेस के बड़े नेता जितिन प्रसाद बीजेपी में शामिल हो गए हैं। वो भी ऐसे समय में जब यूपी के साल 2022 में होने वाले विधानसभा चुनावों में काफी कम समय बचा है। इसके पीछे कई दांव पेच देखे जा रहे हैं। जैसा कि सभी चुनावों में आपने देखा है कि बीजेपी कैसे चुनावी समीकरण को साधने के लिए विपक्ष को पूरी तरह से तोड़ती हुई नजर आती है, और हो भी वही रहा है। जितिन प्रसाद एक बड़ा ब्राह्मण चेहरा जिसकी जरूरत बीजेपी को थी, क्योंकि जमीनी तौर पर ब्राह्मण जो हैं वो योगी जी से नाराज चल रहे हैं। तो बस उन्हें मनाने के लिए प्रसाद से हाथ छुड़वाकर कमल उनके हाथों में थमा दिया गया और तब ये राजनीति गर्मा गई। चारों तरफ सिर्फ यही हॉट टॉपिक है।
पिछले कुछ वर्षों से, आठ दस सालों से महसूस किया है अपने अनुभव में, राजनीतिक जीवन में, लोगों से मिलके, भ्रमण करके देश भर में, कि अगर आज कोई इस देश में असली माने में कोई राजनीतिक दल है जो संस्थागत इंस्टीट्यूशनल दल है, वो भारतीय जनता पार्टी है।
दरअसल शिवसेना ने अपने मुख्य पत्र सामना के जरिए बीजेपी पर निशाना साधा है। ये वही शिवसेना है जो कुछ सालों पहले या एक दो साल पहले की बात करें बीजेपी के साथ थी।
शिवसेना के संपादकीय सामना के जरिए बीजेपी पर हमला करते हुए देखा गया। लिखा गया है कि यूपी में हालात इतने खराब हो चुके हैं कि बीजेपी को जितिन प्रसाद के जरिए ब्राह्मण वोटों का सहारा लेना पड़ रहा है। यूपी में बीजेपी से सवर्ण वोट छिटक रहे हैं। अब तक राज्य में बीजेपी को किसी गणित या चेहरे की जरूरत नहीं पड़ती थी, लेकिन अब ऐसा करना पड़ रहा है क्योंकि ये वक्त की डिमांड है। सामना में लिखा गया है कि उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव में बुरी तरह हारने वाले जितिन प्रसाद आखिरकार भाजपाई बन गए। जितिन प्रसाद के आगमन का बीजेपी में जश्न मनाया जा रहा है। इसकी वजह उत्तर प्रदेश में चुनाव का जातीय गणित है, ये किसी से छिपा नहीं है। यदि उत्तर प्रदेश के ब्राह्मण वोटों पर प्रसाद का इतना प्रभाव था तो इन मतों को वे कांग्रेस की ओर क्यों नहीं मोड़ सके, ये बहुत बड़ा सवाल। इसका दूसरा अर्थ यह भी लगाया जा सकता है कि उत्तर प्रदेश में बीजेपी समर्थक उच्च जाति के मतदाता अब उनसे दूर जा रहे हैं। अब तक उत्तर प्रदेश में बीजेपी को किसी और गणित और चेहरे की जरूरत नहीं पड़ती थी, लेकिन ये जनता है जनाब, कब पलड़ा भारी हो जाए जनता का कहा नहीं जा सकता। सिर्फ नरेंद्र Modi ही सब कुछ, यही नीति थी। राम मंदिर या हिंदुत्व के नाम पर वोट मिल रहे थे। अब उत्तर प्रदेश में अवस्था इतनी खराब हो गई है कि जितिन प्रसाद के ब्राह्मण वोटों का सहारा लेना पड़ रहा है और दुश्मनों को गले लगाना पड़ रहा है। कांग्रेस की हालात पर संपादकीय में लिखा गया है कि सवाल इतना ही नहीं है कि कांग्रेस पार्टी के बचे कुचे दिग्गज भी अब नाव से धड़ाधड़ कूद रहे हैं, फिर ये सिर्फ उत्तर प्रदेश में ही हो रहा है, ऐसा नहीं है। राजस्थान में अब सचिन पायलट ने पार्टी नेतृत्व को विदाई की चेतावनी दे दी है। सचिन पायलट और उनके समर्थक पहले ही अप्रसन्न हैं और उनका एक पैर बाहर ही है। सचिन पायलट ने साल भर पहले बगावत ही की थी, उसे किसी तरह शांत किया गया, फिर भी असंतोष आज भी जारी है। पंजाब कांग्रेस में बड़ी फूट पड़ गई है और मुख्यमंत्री अमरिंदर के खिलाफ विरोधी गुट ने आर पार की लड़ाई छेड़ दी है। उस पर चिंता तब और बढ़ जाती है जब प्रसाद जैसे नेता पार्टी छोड़कर बीजेपी में शामिल हो जाते हैं। इस पतझड़ से बची कुची कांग्रेस को नुकसान हो रहा है। वहीं कांग्रेस पर सवाल उठाते हुए शिवसेना ने संपादकीय में कहा है कि पश्चिम बंगाल में कांग्रेस की करारी हार हुई है। केरल में कांग्रेस की स्थिति अच्छी होने के बाद भी सत्ता स्थापित नहीं कर सकी। असम में अवसर होने के बावजूद कांग्रेस पिछड़ गई। पुडुचेरी में सत्ता गंवा दी।
इस तमाम पतझड़ में कांग्रेस को क्या करना चाहिए और कैसे खड़ा होना चाहिए, आज भी मनमोहन सिंह, नरसिम्हा राव, इंदिरा गांधी और राजीव गांधी की छाप को कोई मिटा नहीं पाया है। लेकिन महाराष्ट्र, कर्नाटक और केरल को छोड़ दें तो कांग्रेस अपने अस्तित्व की लड़ाई लड़ रही है। देश का राजनीतिक संतुलन बिगाड़ने वाली ये तस्वीर है, ये लोकतंत्र के लिए घातक स्थिति है। तो लोकतंत्र के सच में आज के लिए इतना ही। अगले सप्ताह फिर लौटेंगे किसी खास मुद्दे के साथ। तब तक के लिए आप देखते रहिए News World India. नमस्कार।